तो दोस्तो जैसे जैसे मीटर आपका आगे बढ़ेगा आप जैसा की देख पा रहे हैं इस तरीके से आपकी प्रोड़क्शन बढ़ती जाएगी और हर सेकेंड आप दोस्तो 70 पेसा के लगभग आपको कमाने वाले हैं और इस हिसाब से अगर केलकोशन की बात की जाए तो दो से कमा सकते हैं यदि फुल प्रोड़क्शन के साथ काम किया जाद में मिनिमाम सी मिनिमा आपको बता रहा हूं तो मशीन इतने रहने वाली कि आपको इसके अंदर जैदा कुछ करने की जूस्त नहीं है जैदा इसके अंदर लाना है कच्छा माल डाना है इसके पीछे एक रो मशीन होने वाली है तो प्रोड़क्शन के रहने वाला है हो सकता है आपने आपने बच्छन में धाइने रहने के लिए कि लिए इस वीडियो को लाईक किजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाईये और कमेंट कीजिए इस तरीके से हमको पानी लेना रहेगा यह हम सेंपल थोड़ा सा बना के दिखा रहें आपको इसके एरेसों के अकॉर्डिंग अपन कम जादा इसको फिर जितना आपको क्वांटिटी बनाने कर सकते अभी हम यह five लीटर के quantity बना रहे है यह पाश लीटर पानी हम कम्प्रिट लेAy चुके है अब इसमें sugar मिलाना है हमको दो केजी यह हमको यह फ्लेवर डालने इसमें इसको तीन धककन हमको डालने है यह हम डालके दिखाते हैं एक तक एक से सी मदानी रहे गी है इसको मिक्सिंग करने के लिए यह लगा के हमको आउन कर देना है तो देख सकते हैं जैसे कि अब यह हमारा प्रोसेस हो चुका है अब दिखाते हैं हम आपको यह हमारा ओरेंज फ्लेवर बन के रेडी है इसको हम मशीन में फील करके इसकी वर्किंग दिखाते हैं आपको यह इस तरीके से फील करना है हमको इसमें यह तो हमने ट्रायल के लिए छोटा बरतन लगाया हुआ है वाकि आप प्रोसेस करते समय आप बड़ा बरतन लगा सकते हैं हमको यह पीछे इसमें रोल फसा देना है यह देख सकते हैं आप इस तरीके से हम एक बार रोल लगा देंगे बाकि यह फुली आटोमेटिक है मशीन पर आओ और यह कम से कम आपको 3000 पाउचेस बना के देगी वैसे तो इसकी कैपेसिटी 3600 पाउचेस की है यह देख सकते हैं आप फुली आटोमेटिक है इसमें आपको कुछ नहीं सुरू में एक बार बार सैट करना है आपको उसके बाद आप यह मशीन को छोड़ दीजिए यह देख सकते हैं इसका प्रोडक्शन यह कंटिन्यू इस तरीके से आपका प्रोडक्शन होता रहेगा आपको खाली जो भी एमप्लॉई लगा कि आपको खाली इसको पैक करना है यह देख सकते है इस तरीके से छोटे बड़े दो साइज में बनते हैं यह जो छोटा जो हम एक रुपय का सेल आउट करते हैं एक जो हम बेचेंगे हमको कॉस्ट आएगी 25-30 पैसे की जो कि हम All 때문에 में इसको 60 पैसे 55 पैसे में अरामसे बेस सकते हैं और यह जो कि रिटेल में कस्टमर को एक रुपय का बिकेगा इसमें अगर हम बड़ी साइच का बनाते हैं इस जो बड़ी साइच का बनाते हैं जो दो कर सकते हैं जिस क्योंकि इसकी जो है fully automatic machine है इसमें आपको बिल्कुल manpower का काफी बचा से आपको ज़्यादा पैसे नहीं लगेंगे manpower के तो यह जैसे आप देख रहा हो यह तो आपको पते ही क्या है क्योंकि हमने बच्पन में काफी खाया हुआ है और इसको Pepsi बोलते हैं कई जगे और कुछ बोलते हैं और इसमें कई flavors आते हैं जैसे हमने orange बनाLR इसमें Rononymous के जगा काला खटा बना सकते होил कोक का फ़लेवर बना सकते हो मैंगो बना सकते हो ऐसे मतलब मल्टिपल काफी इसमें जो फ्लेवर हैं कम-कम 6-7 फ्लेवर तो ऐसे हैं जो काफी चलते हैं जो एकदम डिमांड में रहते हैं बाकी चाहें तो आप इसके अलावा भी कई फ्लेवर पैनेपल हो गया लीची हो गया इस तरीके के फ्लेवर भी आप इसमें पैकिंग कर सकते हो बाकी जो जनरली इसमें चलता है मैंगो औरेंज ये सबसे अदा चलने वाले फ्लेवर है और आपने तो ये हर कोई इसको बच्चपन में खाया होगा हमने खुद काफी खाया है तो आज इसकी डिमांड तब से लेके अभी तक कभी खतम नहीं हुई है और ये हमेशा चलने वाला प्रोडक्ट है इस मसीन की कीमत एक लाग तीस जार रुपए की है जो कि इसका जो भी इसका ट्रांस्पोर्टेशन रहेगा वो आपको कस्टमर को एक्स्टर देना रहेगा मातर एक लाग तीस जार रुपए की मशीन की प्राइज है इसकी